Hello friends, welcome to Vijay's home kitchen. मैं आपकी दोस्त नैन्सी। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ न्यूट्रिशन से भरपूर omega three, vitamin, zinc, magnesium, मैं और क्या-क्या आपको इसके नाम गिनवाऊँ। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और बहुत ही रिच एक Laddu की रेसिपी है। कोई ऐसे वैसे Laddu नहीं है। जिस किसी का भी हेयर फॉल हो रहा है बहुत ज़्यादा या स्किन आपकी बहुत ज़्यादा डल हो गई है, तो ये रेसिपी आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। ये बनाते हैं ये हेल्दी से ड्राई फ्रूट laddu और देख लेते हैं इन्हें बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की नीड होगी। Biotin laddu बनाने के लिए यहाँ सबसे पहले मैं आलमंड्स को ड्राई रोस्ट करूँगी। ये मैं सिम गैस पे इन्हें ड्राई रोस्ट करूँगी और इन्हें आपको तब तक ड्राई रोस्ट करना है जब तक इनकी स्किन का कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। ये हल्के से ब्लैकिश कलर में आ जाते हैं। और आलमंड तो बहुत ही ज़्यादा रिच होते हैं विटामिन ई में, मैग्नीशियम में, पोटेशियम में, और ये ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन को हेल्प करते हैं हमारी बॉडी में फ्रीली मूव करने में। और ये देखिए बातों बातों में ही हमारे आलमंड्स भी अच्छे से रोस्ट हो गए हैं और इन्हें मैं एक साइड निकाल लूँगी। इसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है और आपको दिखेगा इसमें हल्का हल्का इनके ऊपर ऑयल आना शुरू हो जाएगा। जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे इन्हें मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी और इसी में मैं दूसरे अपने ड्राई फ्रूट को रोस्ट करूँगी। यहाँ पे मैंने कैश्यू नट लिया है। हमारा कैश्यू नट भी बहुत ज़्यादा रिच होता है, वही सेम मैग्नीशियम में, फॉस्फोरस में, जिंक में, ये सारी ही जितनी भी ड्राई फ्रूट्स हैं जो नट्स मैं इसके अंदर यूज़ कर रही हूँ हमारे हेयर फॉल के लिए, स्किन के लिए बहुत ही हेल्दी होते हैं, खाने में भी अच्छे लगते हैं। और कई बार ऐसा होता है होलसम सारे ड्राई फ्रूट्स एक साथ नहीं ले पाते हैं, तो ये एक Laddu है जो सारी ही चीज़ों को आप एक बार में ही कंज्यूम कर पाएंगे। तो ये भी मैंने साइड में निकाल दिए और ठंडा होने के लिए रख दिए हैं। और अब मैं इसके अंदर रोस्ट करूंगी वॉलनट्स। वॉलनट्स तो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे हेयर फॉल को रोकने के लिए। इसमें ओमेगा थ्री होता है, रिच इन एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, हेल्दी होते हैं हमारे स्किन के लिए, ये हमारा वेट भी मेंटेन करते हैं। तो मैं आपको क्या-क्या इनके फ़ायदे बताऊं, काउंट ही नहीं है। बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं हमारे नट्स, तो आप ये अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करिए। वॉलनट को बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, सबसे ज़्यादा टाइम आलमंड में लगता है, उससे कम टाइम आपको कैश्यू नट में लगता है और बहुत ही कम टाइम में ये आपके वॉलनट भी रोस्ट हो जाते हैं। इन्हें बहुत हल्का सा ही मैंने रोस्ट किया है एक दो सेकंड के लिए और इन्हें भी मैंने साइड में निकाल दिया है ठंडा होने के लिए। और अब मैं इसके अंदर रोस्ट करूंगी Sesame seeds, सफ़ेद तिल जिसे हम बोलते हैं। इसके मैंने टू टीस्पून Sesame seeds लिया है, आप चाहें तो इसे थोड़ा और ज़्यादा भी ले सकते हैं।
ये भी अपने आप में बहुत ज़्यादा हेल्दी सीड्स होते हैं। इन्हें भी मैं ड्राई रोस्ट ही करूँगी और ये हल्के हल्के चटकने लगते हैं और ये बहुत जल्दी भुन जाते हैं। ध्यान रखिएगा जब आप इन्हें भूनेंगे तो चलाते ही रहिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जल्दी लग जाते हैं और इनमें से ऑयल भी रिलीज़ होने लगता है बहुत जल्दी से। तो ये देखिए मैंने फटाफट इन्हें रोस्ट करके और हाथ के हाथ मैंने इन्हें निकाल दिया है एक प्लेट में। और अब मैं इसके अंदर रोस्ट करूँगी Flaxseeds. Flaxseeds भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं, ये हमारे रिच होते हैं ओमेगा थ्री में। इसमें बहुत ज़्यादा भरपूर मात्रा में न्यूट्रिएंट्स होते हैं, डाइटरी फाइबर होते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। और हाँ, अगर आपको कोई भी नट सूट नहीं करता है या कोई भी ड्राई फ्रूट आपको एलर्जी करता है तो वो आप अपने अकॉर्डिंग इस Laddu में से स्किप कर सकते हैं। ये सारे ही जितने भी मैंने आपको इसमें नट्स डाल के बताए हैं बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं, पर डिपेंड करता है कि आपकी कोई मेडिकल कंडीशन ना हो, तो आप इन्हें बिल्कुल इंक्लूड कर सकते हैं अपनी डाइट में। तो मैंने वो निकाल दिए थे एक साइड और अब मैंने इसके अंदर Dates ऐड कर दिए हैं। ये ड्राई वाले Dates ऐड किए हैं मैंने और ये Flaxseeds और Sesame seeds मैंने ठंडी होने एक साइड रख दी हैं। ये मैंने ड्राई वाले Dates लिए हैं, खजूर मैंने ड्राई वाले लिए हैं। आप चाहें तो जो गीले वाले आते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, पर उन्हें आपको रोस्ट करने की नीड नहीं होती है। तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने एक साइड रख दिए हैं और अब मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है ये Coconut. ये घर का जो सूखा वाला गोला होता है जिसे हम गोला बोलते हैं, ये वो है। ये मैंने भी कट कर लिए थे इसके छोटे-छोटे पीसेस और इसे भी हल्का सा रोस्ट करूँगी। हल्का सा ही रोस्ट करना है, इस पर हल्का हल्का सा ब्राउन कलर आ जाएगा। आपको बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है और कोई भी ड्राई फ्रूट आपको बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, सिर्फ आलमंड है जिसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। बाकी सारे ही ड्राई फ्रूट्स को आपको वन टू टू सेकेंड के लिए ही रोस्ट करना है। तो ये भी मैंने रोस्ट कर लिए हैं और इन्हें भी रोस्ट करके मैं एक साइड निकाल दूँगी। और आप चाहें तो जो Coconut है उसे स्किप कर सकते हैं और अगर आप Coconut इसके अंदर ऐड कर रहे हैं तो ध्यान रखिएगा बहुत जल्दी इसमें स्मेल आने लगती है लड्डुओं में, तो आप ये फ्रिज में रख के ही खाएं और आप कोशिश करें कि इन्हें आप जल्दी कंज्यूम कर लें और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आप ना बनाएं क्योंकि Coconut की वजह से लड्डुओं में स्मेल आने का डर रहता है। ये सारे ड्राई फ्रूट्स मेरे ठंडे हो गए हैं और अब मैं एक एक करके इन्हें ग्राइंड कर लूँगी ग्राइंडर में। आप चाहें तो एक साथ भी ग्राइंड कर सकते हैं, पर मैं अलग-अलग ग्राइंड कर रही हूँ क्योंकि कई बार ऐसा होता है जब हम ग्राइंड कर रहे होते हैं तो जो ये, ये हमारे नट्स हैं वो ऑयल रिलीज़ कर देते हैं, जिसकी वजह से वो ढंग से ग्राइंड नहीं हो पाते हैं। तो ये देखिए हमारे आलमंड्स तो मैंने ग्राइंड कर लिए हैं और ये रुक रुक के मैंने ग्राइंड किए हैं। और ऐसे ही अब मैं अपने Cashew nuts और हमारे जो ये अखरोट हैं इन्हें भी ग्राइंड कर लूँगी। अभी मैं इसके अंदर Dates ऐड नहीं कर रही हूँ, इन्हें भी ग्राइंड कर लूँगी। अब ये देखिए ये भी हमारे अच्छे से ग्राइंड हो गए हैं और इन्हें भी मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी जिसमें मैंने आलमंड का जो हमारा पाउडर था वो ऐड किया था।
और सेम इसी फॉर्म में मैं अब जो हमारा Coconut है वो भी ग्राइंड कर लूँगी और उसके अंदर मैं Dates भी ऐड कर रही हूँ और इसे भी मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। फोर टू फाइव पल्सेस में मैं इसे ग्राइंड करूँगी और ये देखिए अच्छे से ये ग्राइंड हो गया है और अब मैं इसे भी बाउल में ट्रांसफ़र कर दूँगी। ऐसे ही सेम मैं अपने Flaxseeds, सारी ही ड्राई फ्रूट्स को और जो Flaxseeds है, Sesame seeds है, उन्हें ग्राइंड करके मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अगर आप चाहें तो इन्हें और थोड़ी देर और भी ग्राइंड कर सकते हैं। और सेम इसी फॉर्म में मैंने पीनट्स को भी ड्राई रोस्ट करके उसे पाउडर बना लिया था। ये मैंने पहले ही करके रखा हुआ था और इसके साथ मैं ऐड करूँगी ये Jaggery powder. आप चाहें तो Jaggery powder की जगह खांड भी डाल सकते हैं और अगर आप शुगर लेना चाहते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। और अगर आप इन्हें पूरी तरीके से हेल्दी रखना चाहते हैं, शुगर ऐड नहीं करना चाहते, तो आप इसमें Dates, जो हमारे वेट वाले गीले वाले Dates आते हैं, उन्हें भी ऐड कर सकते हैं। उनकी वजह से इनमें बाइंडिंग बहुत अच्छी आती है। और अगर आपके Laddu बाइंड नहीं हो रहे हैं किसी भी रीज़न से, तो आप एक काम कर सकते हैं, जो आपका गुड़ है उसे हल्का सा वाटर या घी के साथ आप हल्का सा बॉईल कर लीजिए, उससे भी आपके जो ये हैं अच्छे से बाइंड हो जाते हैं। हल्का सा मैंने हाथ पे घी लगा लिया था और उससे मैंने बाइंड कर लिया है। हाँ, इन्हें बनाने में थोड़ी मेहनत लगती है लड्डुओं में और बहुत अच्छा शेप नहीं आता है इनका। आप ये सोचिए कि बिल्कुल ही अगर आपको प्रॉपर Laddu वाला शेप चाहिए तो आप इन्हें हल्के से गुड़ को घी के अंदर बॉईल करके उसे डालें या फिर शुगर सिरप बना के डालें तो आपके ये Laddu प्रॉपर फॉर्म में आएंगे। और अगर आपके ये Laddu नहीं बन रहे हैं किसी भी रीज़न से तो आप ये पाउडर फॉर्म में भी खा सकते हैं। हेल्दी हैं, आप किसी भी फॉर्म में ले सकते हैं, आप मिल्क के साथ इन्हें कंज्यूम कर सकते हैं। तो ये Laddu आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही हेल्दी होते हैं। एक साथ सारे ही ड्राई फ्रूट्स आपको एक Laddu के अंदर मिल रहे हैं और अगर आप अपनी weightloss जर्नी में हैं आप तब भी इन्हें कंज्यूम कर सकते हैं। एक Laddu पर डे आप कंज्यूम कर सकते हैं इजीली। तो मेरी ये रेसिपी तो रेडी हो गई है, आप भी इसे बनाइए, अपनी family को खिलाइए और हेल्दी रहिए। तो अगर आपको मेरी ये कोशिश अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को एक लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। मिलती हूँ अब मैं आपसे और अच्छी और हेल्दी रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।